Hello everybody, welcome to Everest Coaching Institute. तो चलो बच्चों, आज हम Banking की Class 12 की मैक्रो Economics का जो हम डिस्कस कर रहे हैं, Banking चैप्टर चल रहा है, उसकी जो सीरीज़ चल रही है उसको ही आगे कंटिन्यू करते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। Banking चैप्टर में बेटा हमने मनी क्रिएशन देख लिया, हमने मल्टीप्लायर पढ़ लिया, अब बात आती है Central Banks की। ठीक है, Banking चैप्टर में क्या Central Bank का क्या रोल है और क्या है Central Bank, तो वो देखते हैं। सबसे पहली बात आपको पता होना चाहिए कि इंडिया का Central Bank कौन सा है। कैन यू टेल कि कौन सा इंडिया का Central Bank है? जो इंडिया का Central Bank है उसका नाम है the Reserve Bank of India, जिसको हम आरबीआई से भी डिनोट करते हैं। ठीक है, अगर आपको पेपर में पूछा जाए एमसीक्यू में कि Central Bank ऑफ इंडिया, तो आपको पता होना चाहिए वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को हम Central Bank ऑफ इंडिया बोलते हैं। ये जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है सबसे सुप्रीम पावर है बैंक्स में। हर कंट्री में Central Bank होता है वो, और हर कंट्री का जो Central Bank है वो सुप्रीम पावर है बैंक्स की। सारे बैंक्स जो और जितने भी बैंक्स हैं वो सारे के सारे बैंक्स ये Central Bank के अंडर होते हैं। ठीक है, सारे बैंक्स का जो कंट्रोल है किसके पास है, वो Central Bank के पास है। जो इंडिया में है वो किसके पास है, वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है। ठीक है, this is the only bank that controls. फिर सबसे पहले ध्यान रखना, ओनली बैंक है Central Bank, एक अकेला ऐसा बैंक है जिसके जो that controls the entire banking system of the country. जो कंट्री का पूरा का पूरा Banking सिस्टम को कंट्रोल करता है वो कौन है, वो Central Bank of the country है। इंडिया में उसको हम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बोलते हैं। ठीक है, it has a monopoly over the issue of currency in the country. ये बात ध्यान रखना, जो कंट्री में करेंसी इशू होती है वो सारी की सारी जो है वो Central Bank इशू करता है। जितने भी नोट्स इशू होंगे ना वो सारे के सारे Central Bank करता है, और जो आपके कॉइन्स इशू होते हैं वो आपके फाइना-, वो आपकी फाइनेंस मिनिस्ट्री इशू करती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है जितने भी कर नोट्स हो रहे हैं, क्योंकि आजकल हम वन रुपी का नोट नहीं छप रहा है, तो पहले जब नाइन वन रुपी का नोट चलता था उस टाइम वो सुप्रीम, वो जो पावर थी उसको प्रिंट करने की, वो जो थी सारी की सारी हमारी रिजर्व बैंक के पास थी। सो, एक है नेक्स्ट आ गया, it controls the supply of money in an economy. ये जो Central Bank है वो इकोनॉमी में कितना पैसा फ्लोट होगा वो सारा का सारा रिजर्व बैंक, सॉरी इंडिया में reserve bank of India and, uh, वैसे जो है हर कंट्री में Central Bank देखता है, राइट। अब ये जो कंट्रोल ऑफ मनी सप्लाई जो भी है ये डिटेल में आप इसी चैप्टर में आगे पढ़ोगे।
Central bank जो है एक ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, एक फाइनेंशियल एडवाइस गवर्नमेंट को जो देता है वो Central Bank देता है। किसी की पैसे के रिलेटेड जो भी आपकी एडवाइस है वो Central Bank देता है गवर्नमेंट को। और Central Bank जो है आपका मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो कंट्री की फॉर्मुलेट करता है और उसको कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है, ताकि मनी सप्लाई इकोनॉमी में हमारी वो ज़्यादा या कम ना हो, ठीक रहे, और जिससे हमारे इंटरेस्ट रेट्स जो है वो अकॉर्डिंगली उसके अप डाउन करता है। ये फंक्शंस जो है Central Bank के हम आगे डिटेल में इसी चैप्टर में समझेंगे। ये आपको ओवरव्यू इसलिए दिया गया है क्योंकि आपको जैसे एमसीक्यूज में आ गया या आपको शॉर्ट नोट Central Bank के ऊपर या रिजर्व बैंक के ऊपर आ गया तो आप लिख सकते हो, ठीक है। अब बात आती है functions of the Central Bank. जो हमारा Central Bank है उसके क्या-क्या फंक्शन है। अब देखो Central Bank जो बो-, अ, जो Central Bank है उसके वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बैंक है क्योंकि वो सारे के सारे बैंक्स को कंट्रोल करता है, वो बहुत सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस परफॉर्म करता है। तो सबसे फर्स्ट फंक्शन जो आ रहा है हमारा वो है इश्यूज करेंसी। जो Central Bank है ये आपके नोट्स इश्यू करता है, ये आपकी करेंसी इश्यू करता है। ये जो है ये आपके पास Central Bank of the country के ऊपर एक, एक, अ, इन-, अ, एक्सक्लूसिव राइट है, सिर्फ उसी उनके पास ही राइट है, सिर्फ, अ, Central Bank ही आपका करेंसी को इशू कर सकते हैं। इसीलिए इस फंक्शन को ये भी बोला जाता है, दिस इज दिस मतलब ये जो फंक्शन आपको बताया गया, this function is also known as currency authority function of the Central Bank, ठीक है। और ये जो है आपके जितने भी, मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि जितने भी आपके नोट्स होंगे वो सारे के सारे, अ, Central Bank इश्यू करती है, एक्सेप्ट वन रुपी नोट जो आजकल नहीं इशू हो रहा है पर पहले जब होता था। और जो आपके कॉइन्स हैं वो सारे के सारे रिजर्व बैंक नहीं इशू करती है, और जितनी भी नोट बाकी नोट्स हैं वो सारे के सारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या Central Bank of the country issue करती है, ठीक है। Now second comes bankers to the government. ये बेटा ये जितने भी फंक्शंस मैं आपको करवा रही हूँ इनके ऊपर अलग-अलग आपको टू थ्री मार्क्स का नोट भी आ जाता है एक्सप्लेन करने के लिए, तो इनको अलग-अलग भी सब क्वेश्चन आ सकता है, इसको समझ लो ध्यान से। सेकंड है हमारा बैंकर टू द गवर्नमेंट। अब ये है कि Central Bank जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म करता है, ये बैंकर भी है, एजेंट भी है और फाइनल और फाइनेंशियल एडवाइज़र भी है गवर्नमेंट का, ठीक है। तो हमने पहले भी बात की थी फाइनेंशियल एडवाइज़र की, तो ये है, अ, अब ये बैंकर कैसे है, जो बैंकर जो है बेसिकली ये तो, अ, मतलब बैंक है ना, जहाँ पे we can, uh, deposit money, people can deposit money and people can withdraw money and people can get loans and advances against the securities, right.
तो पर ये गवर्नमेंट के लिए बैंकर कैसे, गवर्नमेंट के लिए बैंकर कैसे करता है, वो गवर्नमेंट के जितने भी अकाउंट्स हैं वो सारे के सारे मैनेज करता है, ठीक है। दूसरी बात आती है एजेंट की। अब वो एजेंट कैसे है कि गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट के बिहाफ पे reserve bank of the country वो क्या करता है, सिक्योरिटीज़ को सेल और परचेज करता है, ठीक है। नेक्स्ट कम्स कि वो एडवाइज़र है गवर्नमेंट के लिए। अब वो एडवाइज़र कैसे है गवर्नमेंट के लिए कि मैंने आपको बताया था मनी सप्लाई को कंट्रोल करता है Central Bank. जो मनी सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारी पॉलिसीज़ फ्रेम करनी पड़ती हैं, मॉनेटरी पॉलिसी वगैरह, तो उन पॉलिसीज़ को कैसे रेगुलेट करना है ताकि मनी मार्केट स्टेबल रहे और इकोनॉमी में मनी सप्लाई भी स्टे-, स्टेबल रहे, तो इस चीज़ों के लिए गवर्नमेंट को वो Central Bank जो है वो एडवाइस करता है, ठीक है। तो ये बैंकर टू द गवर्नमेंट में तीनों चीज़ें आ जाएंगी, बैंकर भी आएगा, एजेंट भी आएगा और एडवाइज़र भी आएगा, right. Third comes bankers bank and supervisory role. अब वो क्या कहता है, जो Central Bank है या आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो एक बैंकर्स बैंक है या सुपरवाइजरी रोल करता है। अब बैंकर्स बैंक का मतलब क्या है कि वो मतलब जैसे देखो हम लोगों के नॉर्मल इंडिविजुअल्स के सिटीजन्स के अकाउंट कमर्शियल बैंक्स में हम खुलवाते हैं, वहाँ पे हम जिस टाइप की ट्रीटमेंट हम करते हैं, मतलब, अ, बैंक वाले हमारे साथ करते हैं या हम लोग बैंक वाले बैंक के पास जाके करते हैं, हम डिपॉजिट्स अपने, अ, डिपॉजिट कराते हैं अमाउंट और हम विड्रॉ कराते हैं। इन द सेम वे जितने कमर्शियल बैंक्स हैं वो सबका अकाउंट जो है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है। तो जो नॉर्मल सिटीजन्स का रिलेशन कमर्शियल बैंक्स के साथ होता है वही सारे कमर्शियल बैंक्स का रिलेशन रिजर्व बैंक के साथ है, ठीक है। ये बात समझ लीजिए, जैसे हम कमर्शियल बैंक्स के लिए एक कस्टमर है, ऐसे ही कमर्शियल बैंक्स रिजर्व बैंक के लिए एक कस्टमर है, राइट। अब ये कहता है कि जो आपने बोला है कि ये बैंकर्स बैंक है और सुपरवाइजरी रोल है, उसमें मतलब क्या है कि Central Bank क्या करेगा, वो कमर्शियल बैंक से डिपॉजिट्स लेगा और लोन्स देगा उन्हें। हम लोग कमर्शियल बैंक्स में अकाउंट खुलवाते हैं तो हम डिपॉजिट, विड्रॉल और लोन्स लेते हैं ना, सेम वही कमर्शियल बैंक्स Central Bank के साथ करता है। देन है सेंट्रल, अ, बैंक्स क्या करता है, सा-, वो एक क्लियरिंग हाउस फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है। क्लियरिंग हाउस फैसिलिटी ये मैं आपको नेक्स्ट, अ, इसी, अ, ये इसमें फंक्शन आ रहा है, ये देखो ये क्लियरिंग हाउस फंक्शन, तो ये फंक्शन मैं आपको इसमें समझा दूंगी, यहाँ पे सिर्फ आप इतना ही सुन लो। क्लियरिंग हाउस फंक्शन भी परफॉर्म करता है। देन कम Central Bank क्या करता है, Central Bank जो है वो सुपरवाइजरी रोल कैसे प्रो-, अ, अपना रोल कर, कैसे परफॉर्म करता है। जो देखो हमने पहले पढ़ा था सी आर आर, एक और, अ, वर्ड है अब S L R, statutory liquidity ratio, ये आप आगे चैप्टर में पढ़ोगे।
ये जो इम्पोर्टेंट रेशोज़ हैं वो सारी रेशोज़ को जो भी हैं इनको मेंटेन करना, क्या S L R, C R R जब एंड कितनी होनी चाहिए, कितनी चेंज करनी है या आ, कम करनी है या बढ़ानी है, और बैंक्स ने कितना मेंटेन करना है, कितना लीगल रिक्वायरमेंट्स अपनी परफॉर्म करनी है, वो सारी की सारी कहाँ की जा, वो कौन बताता है, वो सुपरवाइजरी रोल में Central Bank बताता है। ठीक है। Then comes lenders of last resort. Lenders of last resort, देखो मैंने आपको पहले ही बताया जितने भी कमर्शियल बैंक्स हैं वो नॉर्मल क्लाइंट्स हैं, नॉर्मल कस्टमर्स हैं रिजर्व बैंक के। ठीक है। तो जैसे नॉर्मल सिटीजन्स का जो आपका रिलेशनशिप होता है कमर्शियल बैंक्स के साथ, वही रिलेशनशिप कमर्शियल बैंक्स का आपका रिजर्व बैंक के साथ या Central Bank के साथ होता है। अब अगर कमर्शियल बैंक्स को कभी ज़रूरत पड़ जाए लोन की या मतलब पैसे की कहीं से भी, और उनको कहीं से नहीं अरेंज हो रहा, तो वो कहाँ जाते हैं, वो वो रिजर्व बैंक के बैंक ऑफ इंडिया के पास जाते हैं, क्योंकि वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो अपना आपको एडवांस दे देता है, आपकी सिक्योरिटीज़ के अगेंस्ट आपको लोन या एडवांस आपको दे देता है। और ये जो लोन और एडवांस वो देता है वो एक इमरजेंसी की सिचुएशन में देता है, ताकि जो बैंक्स हैं वो अपना कोई उनको लॉस ना हो, वो कोई सफ़र ना करें और उनकी जो मनी मार्केट है इकॉनमी में स्टेबल रहे, कोई इकॉनमी में दिक्कत क्रिएट ना हो। इसलिए जो आपका ये Central Bank है ये फंक्शन परफॉर्म करता है, इसलिए इसको बोला जाता है Central Bank को कि central bank is a lender of last resort. ठीक है। Next comes custodian of foreign exchange. Foreign exchange देखो, क्योंकि हमारे हम लोग ओपन इकोनॉमी में है, as in an open economy, open economy में हम फॉरेन कंट्रीज़ के साथ डीलिंग करते हैं, तो फॉरेन कंट्रीज़ में हर एक कंट्री में अपनी अपनी करेंसी चलती है। तो वो जितनी भी करेंसी है ऑल ओवर वर्ल्ड, जितने नेशंस की भी करेंसी है अपार्ट फ्रॉम इंडिया, वो सारी की सारी करेंसी कहाँ अवेलेबल होती है, वो हमारी होती है रिजर्व बैंक के पास। तो रिजर्व बैंक क्या करता है, वो सारी की सारी करेंसी रखता है ताकि वो एक जो है वो रिजर्व्स रखता है और वो मैनेज फ्लोटिंग की हेल्प से वो सारे एक्सचेंज रेट को इंटरनेशनल मार्केट में वो स्टेबल करके रखता है, right. Then comes clearing house function. मैंने बेटा आपको बोला था ऊपर, मैंने जब ये बैंकर्स बैंक करवा रही थी तब मैंने आपको बोला था कि मैं आपको ये जो बैंकर्स बैंक के बीच में जो आपका क्लियरिंग हाउस फंक्शन में करवाऊंगी। अब मैं आपको वो क्लियरिंग हाउस फंक्शन बता रही हूँ। क्लियरिंग हाउस फंक्शन में क्या होता है बच्चे, सब बैंक्स के Central Bank के पास अकाउंट्स खुले हुए हैं। अब जैसे दो बैंक्स, कोई भी दो बैंक्स ले लो, ए और बी, अब ए और बी बैंक, एक बैंक के पास चेक आया जो बी के फेवर में है, वो उसके फेवर में ड्रॉ किया हुआ है और वो लगा लो ट्वेंटी थाउजेंड का है, और बी के पास एक चेक आया है जो ए के फेवर में है और वो आपको आ गया एटीन थाउजेंड का। तो अब ये देखो कहाँ ए बैंक और बी बैंक अपना अमाउंट कैश इधर उधर करेगा, एक दूसरे बैंक को देगा, तो वो बहुत टेडियस है और उसमें बहुत सारी दिक्कत क्रिएट होती है। तो वो क्यों करना है, वो जो क्या कर, Central Bank यहाँ पे क्या परफॉर्म करता है, जो बैंक्स की आपस की जो ऐसे ट्रांजैक्शंस आती हैं उनको अपने आप सेटल डाउन कर देता है और जो बैलेंस रह जाता है सिर्फ वो बैलेंस आपस में एक्सचेंज करते हैं, ज़्यादा मनी एक्सचेंज नहीं करनी पड़ती। तो ये क्लियरिंग हाउस फंक्शन है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, हमारा कैश जो हमारी बैंक्स के बीच में है वो ट्रांसफ़र कम होता है, इतना ट्रांसफ़र नहीं होता, और इसमें हमारे को इकोनॉमी में बैंक्स में कैश की रिक्वायरमेंट कम हो जाती है। वही जो मैंने आपको पहले बताया था कि क्रेडिट पे काम चल रहा है, ट्रांजैक्शंस पे काम चल रहा है, उधर अकाउंट में डेबिट हो गया, उधर तक क्रेडिट हो गया, वो Central Bank ये काम कर देता है, ठीक है। Next comes control of credit. जो Central Bank है वो क्या करता है, इकोनॉमी में आ, सब जो मनी की सप्लाई है उसको कंट्रोल करता है। वो मतलब इंक्रीज़, अगर आपको इकोनॉमी में पैसा ज़्यादा हो गया, इंक्रीज़ हो गया, तो मतलब इकोनॉमी में पैसा बहुत फ्लोट कर रहा है, तो वो अपने मॉनेटरी पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करता है और वो आपके इंटरेस्ट रेट्स बढ़ा देता है ताकि इकोनॉमी से पानी आ, मनी सक की जाए, कम की जाए। और अगर आपकी इकोनॉमी में पैसा कम है तो वो जो इंटरेस्ट रेट्स है वो कम कर देता है अपने मॉनेटरी पॉलिसी में से, और जिससे आपके जो पैसा है इकोनॉमी में ज़्यादा हो जाता है, लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ जाती है। ये बेटा आप डिटेल में आपको पूरा पूरा इसको आप आगे चैप्टर में समझोगे, ठीक है। Then comes protection of depositors interest. जितने भी हमारे डिपॉजिटर्स हैं, हम जैसे नॉर्मल सिटीजन्स हैं, जो हम लोग पैसा बैंक्स में डिपॉजिट करवाते हैं, तो उनका इंटरेस्ट सेव करने के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए Central Bank डिफरेंट अपनी जो पॉलिसीज फॉर्मुलेट करता है, ताकि जो जब उनको लोगों को ज़रूरत पड़े, हम लोगों को ज़रूरत पड़े, तो कमर्शियल बैंक्स हमें ना नहीं बोलें, वो हमारे को हमारी रिक्वायरमेंट पूरी करें। अगर हमारे को लोन की ज़रूरत है तो लोन की ज़रूरत पूरी करें, अगर हमारे को विड्रॉ कराने अपने अकाउंट से पैसे तो वो डिमांड हमारी पूरी करें। मीन्स जो लोगों का इंटरेस्ट है वो सारा का सारा इंटरेस्ट सेफ गार्ड करें।
ठीक है। And last comes custodian of cash reserves. देखो मैंने आपको पहले बताया था सी आर आर या जिसको हम एल आर आर भी कहते हैं, जो ये आपकी कैश रिजर्व रेशो है या लिक्विडिटी रिजर्व रेशो है, ये जो है वो आपका एक, अ, गवर्नमेंट के, अ, Central Bank की तरफ से ये एक, अ, न, मतलब इम्पोजिशन है बैंक्स के ऊपर के सारे सबको रिजर्व्स रखने पड़ते हैं और वो, अ, कुछ रिजर्व अपने डिपॉजिट्स का मेंटेन करना पड़ता है as a cash reserve ratio, और वो कहाँ रहेगा? वो Central Bank के पास रहेगा। तो ये रिजर्व्स को मेंटेन कौन करता है? Central Bank. इसलिए Central Bank को बोला जाता है कस्टडियन ऑफ कैश रिजर्व्स। ठीक है। So this is all about the today's video. If you find any difficulty, you are most welcome to give your feedback in the comment box. Thanks for watching.